नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। अभी अभी एलआईसी Mutual Fund ने एक नया फंड शुरू किया है। उस फंड का नाम है एलआईसी बैलेंस एडवांटेज फंड। ये एक एनएफओ है, न्यू फंड ऑफर, जो दस रुपया से हमेशा शुरुआत होता है। कोई भी फंड शुरू होता है एनएफओ तो दस रुपया से शुरुआत होता है। उनके एक यूनिट का प्राइस दस रुपया होता है। ये एनएफओ तीन नवंबर तक खुला रहेगा, मतलब तीन नवंबर के पहले जो भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे दस रुपया के रेट से आपको यूनिट अलॉट हो जाएगा। इसके बाद एक सप्ताह के बाद जब एनएफओ फिर से ओपन होगा, उसका प्राइस जो भी होगा, दस रुपया दस पैसा, दस रुपया बीस पैसा या नौ रुपया पचास पैसा, नौ रुपया नब्बे पैसा, उस प्राइस पे फिर इसको खरीदा जा सकता है। ऐसा नहीं कि एनएफओ के पहले खरीदा जा सकता है उसके बाद नहीं खरीदा जा सकता है, उसके बाद भी खरीदा जा सकता है। एनएफओ के पहले दस रुपया से सबको अलॉट हो जाएगा, एनएफओ के बाद जो भी प्राइस मार्केट में होगा उस प्राइस से सबको खरीदना पड़ेगा। मैं इस फंड के बारे में ये बोलना चाहता हूं कि यहाँ पे आप एवरेज पहले का रिटर्न देखेंगे बैलेंस फंड का, तो Birla balance fund, HDFC balance fund, Reliance balance fund, ICICI prudential balance advantage fund, Tata balance fund, इन सब का एवरेज रिटर्न चेक करेंगे बारह परसेंट, सत्रह परसेंट, सोलह परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, सब मिला के एवरेज चेक करेंगे तो चौदह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे देखा जा रहा है। मैं आपको ये बोलता हूँ कि चौदह परसेंट भी नहीं बारह परसेंट का रिटर्न मिले तो क्या बुराई है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, जो भी आपका एलआईसी में पैसा है पहले से ट्रेडिशनल प्लान में चल रहा है, यूलिप प्लान में नहीं, यूलिप आपको लंबे समय में अच्छा खासा रिटर्न दे ही देंगे, पर यदि आपका पैसा एलआईसी के ट्रेडिशनल प्लान में है, आप एक चीज में कंफ्यूज मत होइए, एलआईसी अपने आप में दो कंपनी यहाँ पे चला रहे हैं। एलआईसी लाइफ इंश्योरेंस अलग कंपनी है, एलआईसी Mutual Fund अलग कंपनी है, दोनों एक नहीं है, अलग अलग है। इनका ब्रांच अलग है, इनका ब्रांच अलग है, इनके एडवाइजर अलग है, इनके एडवाइजर अलग है। मैं जो आपको अभी बात कर रहा हूँ ये एलआईसी Mutual Fund का ब्रांच का बात कर रहा हूँ। आपको अपने शहर में ढूंढना पड़ेगा कि एलआईसी Mutual Fund का ब्रांच कहाँ है, फिर आप यहाँ पे जाके आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। कौन सा पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, आप जो भी एलआईसी में पैसा पहले से ट्रेडिशनल प्लान चल रहा है, अगर आपका पाँच साल पूरा हो गया है ट्रेडिशनल प्लान का, वहां से अपना पैसा निकालिए और इस फंड में स्विच कर दीजिए अपने पैसे को। मतलब एलआईसी के लाइफ इंश्योरेंस से पैसा निकाला और एलआईसी के Mutual Fund में नया एनएफओ में पैसा डाल दिया। हमारे पेरेंट्स के पैसे होंगे, हमारे रिलेटिव के पैसे होंगे, वहां से निकालना है। पाँच साल बीत गया है, छह साल बीत गया है, आठ साल बीत गया है, दस साल बीत गया है, लेकिन यदि मैच्योरिटी में दो साल, तीन साल, चार साल बचा हुआ है तब नहीं निकालना है, क्योंकि ज्यादा घाटा हो जाएगा। लेकिन पाँच साल, सात साल, आठ साल, नौ साल हुआ है, इतना ही हुआ है और ज़्यादा समय अभी पे करना बाकी है, तो वहां से पैसे को निकालिए और यहाँ बैलेंस एडवांटेज फंड में एलआईसी के Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट कर दीजिए। तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दस पंद्रह साल आप आगे बने रहेंगे तो आपको बारह परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा। जबकि ट्रेडिशनल प्लान में रिमेन इन्वेस्टेड रहेंगे तो वहां पे आपको पाँच से छह परसेंट का ही रिटर्न मिलना है, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो आप अपने बचे खुचे पैसे को बेहतर ढंग से मैनेज करना चाहते हैं तो वहां से पैसा निकाल के एलआईसी बैलेंस एडवांटेज फंड में आप स्विच कर सकते हैं। मैं जब आपको ये बोल रहा हूं कि ट्रेडिशनल प्लान में पाँच छः परसेंट का रिटर्न मिलेगा और Mutual Fund में एलआईसी के Mutual Fund में स्विच करते हैं तो लगभग ग्यारह बारह परसेंट आपको यहाँ पे मिल ही जाएगा लंबे समय में। तो इसका एक छोटा सा कैलकुलेशन देखते हैं कि कितना अंतर कर सकता है कि मान लीजिए कि पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ के दर से आप साल का एक लाख अस्सी हज़ार रुपया किसी ट्रेडिशनल प्लान में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अलग अलग भारत देश में लोग हैं, किसी के पास कम पैसा है, किसी के पास ज़्यादा पैसा है, पर हम एक एग्जाम्पल देते हैं कि पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ के रेट से साल में एक लाख अस्सी हज़ार हुआ। एक लाख अस्सी हज़ार का प्रीमियम देते हैं आप, पचास हज़ार भी हो सकता है, एक लाख भी हो सकता है, डेढ़ लाख भी हो सकता है, पर यदि आप एक लाख अस्सी हज़ार का प्रीमियम साल का देते हैं और ऐसा अगर बीस साल तक देते रहेंगे तो छः परसेंट के रेट से ट्रेडिशनल प्लान आपको पैसे देंगे वापस, तो आपका पैसा जमा होगा छत्तीस लाख रुपया और मिलेगा सिक्सटी नाइन लाख, मतलब सत्तर लाख रुपया आपको मिल जाएगा, सत्तर पचहत्तर लाख रुपया आपको ट्रेडिशनल प्लान से मिल जाएगा। लेकिन इसी पैसे को एलआईसी Mutual Fund में अगर स्विच कर दिया जाए और मात्र दस परसेंट का भी रिटर्न कैलकुलेट करूं तो यहाँ पैसा बनता है एक करोड़ चौदह लाख रुपया, जबकि इलेवन परसेंट से चेक करें तो पैसा बनता है एक करोड़ इकतीस लाख रुपया। आपका पोर्टफोलियो लंबे समय में बारह परसेंट का रिटर्न डिलीवर करे तो पैसा बनता है एक करोड़ उनचास लाख रुपया, डबल से ज़्यादा का अंतर है। तो ये जो कहते हैं ना एलआईसी जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, ये Mutual Fund एलआईसी का ऐसा है जो जिंदगी के साथ भी रहेंगे और जिंदगी के बाद भी रहेंगे। जिंदगी के साथ मतलब क्या, हम नहीं मरे तो ये पैसा मिलेगा, मर गए तो भी अच्छा खासा पैसा Mutual Fund आपको डिलीवर करके छोड़ के जाएंगे। यदि आप यहाँ पे 10, 12, 15 साल भी रिमेन इन्वेस्टेड रहे, उसके बाद कुछ हो जाता है तो भी Mutual Fund इतना ज्यादा पैसा देंगे कि आपके फैमिली मेंबर्स का जीवन यापन करने के लिए ये कुछ ना कुछ योगदान यहाँ पे कर ही देंगे। तो बेहतर यह है कि आप किसी भी ट्रेडिशनल प्लान से निकल के एलआईसी के Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट कीजिए। एक कहावत बोलते हैं ना, गब्बर को मारना है तो गब्बर के तरीके से सोचना पड़ेगा। यदि आपको पुअरनेस को, गरीबी को हटाना है तो आपको एक जगह से स्विच करके दूसरे जगह जाना पड़ेगा। एक ही कंपनी है, दोनों एलआईसी का ही है, एक इंश्योरेंस चलाते हैं, एक Mutual Fund चलाते हैं। बस मैं ये बोल रहा हूं, आप यहां से पैसा निकाल के यहां पे रख दीजिए। यहाँ का रेगुलेशन अच्छा है, यहाँ पे रिटर्न अच्छा है, फंड मैनेजर अच्छे होंगे, तो आपका लंबे समय में अच्छा खासा पैसा बन ही जाएगा। आपको Mutual Fund में ऑनलाइन इन्वेस्ट करना है, हमसे जुड़ना चाहते हैं तो लिंक में अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप हमसे सारा क्वेरी सॉल्व कराइए।